आज हो रहे A.C.I. खेलों के पहले सेमी फाइनल में भारत ने बांगलादेश को 9 विकेट से बुरी तरह हराने के बाद नेपाल के कप्तान रोहित कुमार पॉडेल के तरफ से आया। ये प्रतिक्रिया कि आप भी सुनकर चौक जाओगे। बता दें कि इस मैच में बांगलादेश ने पहले बैटिंग करते हुए भारत के सामने घुटने टेक दिये और 20 ओवर में कुल 96 रन ही बना सकी जिसके जवाब में भारत ने इस मैच को 9 विकेट से जीत लिया। भारत के तरफ से यशसवी जैसवाल ने बिना खाता खोले ही प पाइनल में अपने जगह बनाई तो इस मैच को भी एंजोई कर रहे नेपाल के कप्तान रोहित कुमार पाडेल ने बताया बांगलादेश के बैटिंग को देख कर में आश्चर्य हूँ और मुझे लगता है कि इस तरह ना लड़कर हारना ये टॉप टीमों के लिए शोभा नहीं देता भले ही हम रैंकिंग में बांगलादेश से नीचे हैं लेकिन अगर हम बांगलादेश के जगह होते तो जरूर लड़ाई करते मुझे खेद है कि बांगलादेश ने भारत को फाइनल का टिकट ऐसे ही दे दिया बांगलादेश की टीμ को वहां नहीं होना में